Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और अगर आप रेगुलरली RBI का वेबसाइट Visit करते हैं तो वहाँ पर ना एक मार्केट बोरिंग का कैलेंडर आता है, इंडिकेटिव कैलेंडर कहते हैं उसको। स्टेट गवर्नमेंट का भी आता है, यूनियन टेरिटरीज का आता है, state and union territories territories का साथ में आता है और सेंट्रल गवर्नमेंट का अलग से आता है। तो यहाँ पर क्या है, रेगुलरली आपको पता है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है उनको उनका गवर्नमेंट चलाने के लिए पैसा लगता है। तो पैसा कहाँ से आता है? कुछ स्टेट्स के टैक्सेस होते हैं, कुछ फीस होती है, कुछ फाइन्स होते हैं, ऐसे काफ़ी सारे इनकम के सोर्सेस होते हैं। और दूसरा जो सोर्स होता है वो होता है मार्केट बोरिंग। और आपको पता है यहाँ पर जैसे अगर हमें पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो हम बैंक के पास जाते हैं, तो हमारा बैंकर होता है वो एसबीआई मान लीजिए, एचडीएफसी लीजिए। उसी तरीके से Reserve Bank of India क्या करता है, वो एज अ बैंकर फंक्शन करता है सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए और स्टेट और यूटीज़ के लिए भी। तो ये जो फंक्शन है ये RBI का फंक्शन है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे अगले तीन महीने के लिए, देखो इलेक्शन चल रहा है वो तो अलग बात है, लेकिन जो सरकारी है स्टेट गवर्नमेंट उनको तो सरकार चलाने के लिए पैसा चाहिए। तो तीन महीने में सारे स्टेट्स एंड यूटी मिला के ढाई लाख करोड़ रुपए का मार्केट मार्केट बोरिंग करने वाले हैं। और उसके लिए हेल्प कौन करेगा? RBI करेगा। सो मार्केट बोरिंग करने वाली जो इंस्टीट्यूट होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट बोरो करती है या फिर स्टेट गवर्नमेंट बोरो करती है, लेकिन RBI उनका बैंकर है, इसलिए RBI उनको हेल्प करती है। ठीक है, तो ये RBI का फंक्शन है। तो यहाँ पर मैंने बताया कि राजस्थान ने फोर्टीन करोड़ फोर्टीन थाउजेंड करोड़ बोरो करने का प्लान किया है, कर्नाटका ने दस हज़ार करोड़ बोरो करने का प्लान किया। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है आपके लिए, तो आपको यहाँ पर वीडियो आगे देखने से पहले टॉप के जो तीन स्टेट है वो प्रेडिक्ट करने हैं। ठीक है, और मुझे लगता है कोई ये सही से प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, गारंटी है। आप बताइए और जेन्युइनली बताइए, ऑनेस्टली बताइए कि सर मैंने ये तीन प्रेडिक्ट किए थे और ये सही आए। ठीक है, तो चलो आगे जाते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अभी वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ आपको कि कल, कल यानी कि आज है ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी मार्च है, आज फ्राइडे है, तो कल यानी कि थर्टीएथ मार्च को शाम को आठ बजे एक IFSCA का वर्कशॉप होगा, मैं और तुषार सर करेंगे। वहाँ पर आपको IFSCA के बारे में हो या RBI के बारे में हो, SEBI के बारे में हो, आप वहाँ पे क्वेश्चन पूछेंगे, मैं जवाब दूंगा। और अभी हमारे सारे कोर्सेज पे फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट चालू है, यहाँ पे आप ये ऑफर का लाभ ले सकते हैं, बेनिफिट ले सकते हैं। तो देखिए अभी ये आज का ही न्यूज़ है, आज मतलब आज सुबह सुबह आया है ट्वेंटी एथ मार्च का। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे क्वार्टर जो है अभी अप्रैल टू जून वाला जो क्वार्टर है, यहाँ पर टोटल मार्केट बोरोइंग करने वाले हैं two point fifty four lakh crore rupees का। ठीक है, तो ये कैलेंडर आता है और डे वाइज कैलेंडर आता है कि इस पर्टिकुलर डे को फिर मार्केट बोरोइंग है और यहाँ पे कौन परचेस करेगा, तो यहाँ पर जो आपके जो बैंक्स होते हैं, प्राइमरी डीलर्स होते हैं, यहाँ पे परचेस करते हैं, क्योंकि आपको पता है एसएलआर में ये जो सिक्योरिटीज़ होती है ये वहाँ पर यूज़ होती है।
तो चलिए देखते हैं यहाँ पर, और मैं आपको स्टेट्स का नाम बता देता हूँ। महाराष्ट्र नंबर वन पे है, मैंने जस्ट आपको यहाँ पे काउंट करके दिखाया, वो दिखाता हूँ मैं आपको। महाराष्ट्र सिक्सटी थाउजेंड करोड़ है, तमिलनाडु twenty nine thousand crore, West Bengal twenty five thousand crore, उसके बाद आता है आंध्र प्रदेश ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ और यूपी आता है नाइनटीन थाउजेंड करोड़। तो मुझे लगता है कुछ लोगों ने पहले तीन में महाराष्ट्र का नाम लिया होगा, उसके बाद यूपी का भी नाम आ सकता है, लेकिन यूपी की रिक्वायरमेंट अभी यहाँ पर कम है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे, मैंने यहाँ पे अंडरलाइन किया महाराष्ट्र का एक जस्ट सैंपल दिखाने के लिए। तो इस तरीके से डे वाइज कैलेंडर आता है, आप यहाँ पे देखेंगे तो ये टोटल सिक्सटी थाउजेंड करोड़ का बोरोइंग सिर्फ महाराष्ट्र स्टेट ने किया। देखो महाराष्ट्र बहुत बड़ा स्टेट है, उनका रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा है और महाराष्ट्र जो है गवर्नमेंट को रेवेन्यू भी बहुत ज़्यादा देता है। नियर अबाउट वन थर्ड रेवेन्यू जो है, टैक्सेस जो है वो सारे महाराष्ट्र से यहाँ पे आते हैं। और यहाँ पर आर्टिकल में भी बताऊंगा, एक आर्टिकल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का रिलेटेड है और दो तीन आर्टिकल हमारे जो RBI एक्ट है उसके रिलेटेड है। तो ये जो state governments and UTs approval from the government मिलेगा और उससे जो रिलेटेड आर्टिकल है वो है 293 सबसेक्शन 3 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो ये यहाँ पर प्रायर अप्रूवल जो है वो सारा लेना पड़ता है सेंट्रल गवर्नमेंट से। तो ये एक आर्टिकल है, बोरिंग रिलेटेड आर्टिकल है, सेक्शन 293 सबसेक्शन 3, ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का है, ये आपको याद रखना है। और अगर आप देखेंगे ये RBI के वेबसाइट से लेंगे, जैसे Reserve Bank of India acts as a banker to central government, उसके लिए सेक्शन 20 एंड 21 है RBI एक्ट 1934 का। और जो स्टेट गवर्नमेंट के लिए है उसके लिए सेक्शन है 21 A of the RBI act 1934। तो ये अगर पेपर थोड़ा सा डिफिकल्ट आ जाए तो वहाँ पर ये सेक्शन आते हैं। आजकल बैंकिंग एग्जाम में भी इस टाइप के सेक्शन आने लगे। तो यहाँ पे मैंने कॉन्स्टिट्यूशन का एक सेक्शन बोला है और यहाँ पर RBI एक्ट के तीन सेक्शन है, ये आपको यहाँ पर याद रखने हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं और मुझे आप, आप मुझे बताइए कि आपने जो तीन स्टेट प्रेडिक्ट किए थे वो सही आए थे या नहीं आए थे। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.